कोर्बा के कर्टला ब्लॉग के धान खरीदी कींद फरस्वानी में रामपूर के पूर्व विधायक श्यामलाल कवर पहुँचे धान खरीदी कींद कर निडिक्षन के दौरान धान खरीदी में अन्यमितता देखने को मिली फर्ड प्रभारी करांती दिवांगन दौरा बताया गया कि यहां का इलेक्टरॉनिक काटा सुबसे ही खराब हो गया है जिसे सुदरवाने के लिए भीज आ गया है इस बात की पूष्टी के लिए पूर्व विधायक ने गाउं के एक दुकान से इलेक्टरॉनिक काटा का डाला जा रहा है पूर्विधायक ने बताय कि धान खरीदी में गड़बड़ी की जा रही है जिन किसानों से जादा धान लिये हैं उनको धान वापस करें यहां निमित्ता में जो भेचने वाले किसान आये थे उनका कहना था कि हम घर से नाप करके लाएं हैं एक तालीस तीन सो और यहां इनके जो काटा है जो इसको क्या कहेंगे तख्री बाट में वो जो है चालीस साथ सोतर रहा है तो इससे तो धोखा हो रहा है क्योंकि वो जो लेके आ रहे हैं इससे तो सही नहीं हो रहा है तो हमारा यह कहना है कि यह जिनका तख्री बाट है यह जो है सही नहीं है इसके लिए इलेक्ट्रानिक मशिन लाएं और कम से कम केंद्र बड़ा है दो तीन इलेक्ट्रानिक मशिन के ब्यवस्ता करें किसान खुद देखें तौलते हुए और उसको समझें और इसमें क्या है इसमें जो तक्री बाठ है इसमें जरा साय हिंट कर देते हैं तो एक किलो ऐसी पार हो जाता है तो किसान इसमें घमित हो रहा है और किसानों की सिकायत है कि हमसे ज़्यादा धान लिया जा रहा है और कम बताएं जा रहा है प्रभारी के दोरा भी बात कहा हो प्रभारी है तो सेल्च मेन है शेल्समेन ने यह जाए कर दें जादा जादा दो-तीन कम से कम इलक्ट्राइन मसीन लाए और किसानों को तौल करके सही वेट करके दान ले ताकि किसानों के साथ लूट नहूम, इलक्ट्रानिक मसीन जो वाहर से मंगा करके हम तौल कीए हैं तो उसमें जो है 42.Kpalas,查म उतने का नुक्सान हो रहा है तो हमारे यह कहना है कि जो भी शेल्समें देवांगन है यहां वो अपने प्रबंधक को लिखें कि यहां ज्यादा ज्यादा हमको इलेक्ट्रानिक मशिन दिया जा ताकि सही नाप तॉल हो सकते मिडिया पॉस सपोर्ट के लिए धरणज जांगरे की रिपोर्ट